फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊँगा क्लास टेंथ चैप्टर statistics का इंट्रोडक्शन। इस चैप्टर में देखो बच्चों, हम तीन चीजें पढ़ते हैं, मीन, mode एंड median. तो उसको फाइंड करने के जो भी पॉसिबल मेथड होते हैं वो सारे मैंने यहाँ पर इंट्रोडक्शन में दिए हैं। बाद में मैं इसके वीडियो बनाऊँगा सेपरेटली। देखो, मीन जो आपका होता है, मीन का मीन्स होता है एवरेज वैल्यू। मीन का मीन्स होता है एवरेज वैल्यू। किसी भी, कोई भी डाटा आपको गिवन है उसका एवरेज कितना होता है। जैसे मान लो कोई डाटा गिवन है टू थ्री फोर, तो इसका मीन कैसे निकालेंगे, क्या करते हैं हम सभी को ऐड करके डिवाइड कर देंगे थ्री से, तो वो एवरेज होता है। तो इसका फर्स्ट मेथड होता है डायरेक्ट मेथड। इसमें हमारा फॉर्मूला होता है X bar equal to sigma F X upon sigma F. ये मैंने यहाँ पे इजी के लिए आपको लिख रखा है four column, C four column, चार कॉलम बनते हैं। दो कॉलम आपको गिवन होंगे like zero to ten, ten to twenty, इस तरह से आपका एक डाटा सी आई और एफ आपको दे रखा होता है। उसके बाद में दो, दो कॉलम आपको अपनी तरफ से बनाने पड़ते हैं, चार कॉलम बनते हैं टोटल। सेकंड मेथड है mean assume method. Mean assume method, इसमें हम कोई एक टर्म ए होती है उसको हम अपनी तरफ से एज्यूम कर लेते हैं, उसको कहते हैं मीन एज्यूम मेथड। और यहाँ पर एक कॉलम बढ़ जाता है, फाइव कॉलम बनते हैं टोटल। जो एक डी का जो कॉलम होता है वो बढ़ जाता है। अगला मेथड है step deviation method. Step deviation method का फॉर्मूला होता है A plus sigma F U upon sigma F into H. यहाँ पर टोटल सिक्स कॉलम बनते हैं, टोटल सिक्स कॉलम बनते हैं कि यू का जो कॉलम होता है वो बढ़ जाता है। तो ये तीन मेथड होते हैं आपके मीन फाइंड करने के, direct method, mean assume method और स्टेप डेविएशन मेथड। किसी भी मेथड से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे आपका आंसर सेम आएगा। फिर क्या है mode. Mode क्या है, mode का फॉर्मूला होता है L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two पूरे का ब्रैकेट क्लोज इंटू एच। देखो बच्चों, mode क्या होता है, मोस्ट रिपीटिंग टर्म होती है, मोस्ट रिपीटिंग टर्म, जो सबसे ज्यादा टर्म रिपीट होती है वो mode होता है। और यहाँ पर कोई भी कॉलम नहीं बनता है, कोई भी कॉलम, कोई भी टेबल बनाने की जरूरत नहीं होती है। जो भी क्वेश्चन गिवन है उसी से डायरेक्ट mode हम निकाल लेते हैं। जो इंपॉर्टेंट होता है बस ये F one, F zero, L, H, F two, इनकी वैल्यू फाइंड करना, वो आपको जब मैं क्वेश्चन बताऊँगा उसमें देखेंगे आप।
अगला है median. Median का फॉर्मूला होता है L plus N upon two minus C F. C F होता है cumulative frequency upon F into H. इसमें तीन कॉलम बनते हैं, दो कॉलम आपको दे रखे होते हैं, एक सी एफ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का अलग से कॉलम बनता है। और देखो बच्चों, आपको इसमें ओजाइव भी निकालना पड़ता है, ओजाइव statistics में ही निकालना पड़ता है। वो दो तरीके से निकालना पड़ता है, less than ogive and more than ogive. इसकी सभी की स्पेशल वीडियो बनाऊंगा सारे क्वेश्चंस के विद कंसेप्ट।